Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पानी वाली मूली गाजर के अचार की रेसिपी। ये खाने में टेस्टी होता है और ये अक्सर सर्दियों में ही बनाया जाता है। ये हमारे पेट के लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। इसे बनाने में हम बिल्कुल भी तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे और बहुत ही कम मसालों में बनकर ये तैयार होता है। तीन से चार दिन में ये बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं पानी वाली गाजर मूली के अचार की रेसिपी। इस अचार को बनाने के लिए मैंने दो गाजर और एक मूली को ऐसे छोटे छोटे पीसों में काट लिया है। आप अपने अनुसार मूली गाजर की क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप इस अचार को केवल गाजर या केवल मूली से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें दोनों ही ले रही हूँ। अब एक पैन में हम दो ग्लास पानी गर्म करेंगे। पानी हमें इतना लेना है कि सब्जियां अच्छे से डूब जाएं। पानी हल्का गर्म होने के बाद हम इसमें गाजर मूली डाल देंगे। इन्हें हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस हल्का सा ही करना है। एक बॉईल आने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। पानी में एक उबाल आ गया है, बस इससे ज़्यादा हम सब्जियों को नहीं पकाएंगे। बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं ये। देखिए, हम उनको ऐसा ही रहने देंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और सब्जियों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। सब्जियों को निकाल के हम ठंडा करेंगे एक प्लेट में और पानी को भी हम ठंडा होने देंगे। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है, इसी पानी का यूज़ करके हम अचार बनाएंगे। इस पानी को हम ठंडा होने देंगे और सब्जियों को भी ठंडा होने देंगे। अब हम एक बड़ा बर्तन ले लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच पिसी हुई राई। ये देखिए, हमें ये वाली लेनी है, छोटी वाली। आधा छोटा चम्मच हम हींग डालेंगे, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं ये कुटी हुई मिर्च। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। ये पानी हमने वही वाला इस्तेमाल किया है जिसमें हमने मूली गाजर को उबाला था। अब हम इसमें डाल देंगे ये मूली गाजर। देखिए कितना अच्छा कलर आया इसमें। बहुत ही कम मसालों में बनके तैयार होता है और बिल्कुल भी इसमें हम तेल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। इसे खट्टा करने के लिए हम बिल्कुल नींबू वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे।
ये देखिए।
तीन से चार दिन में बनके तैयार हो जाता है और ये जो हमने राई डाली है इससे पानी बहुत ही ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। अब हम इस अचार को एक कंटेनर में भर के रख देंगे। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये और पेट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है ये। mooli gajar ka pani wala achar बनके तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.